हेलो गाइस, तो आज हम देखने जा रहे हैं अपना desalination plant. Desalination plant एक ऐसा प्लांट होता है जहां पे हम समुद्र के पानी को प्योरीफाई करते हैं। तो ये है हमारा समुद्र का पानी, जो कि होता है काफी ज्यादा खारा पानी, यानी कि इसमें बहुत ही ज्यादा नमक होता है, जिसके कारण से हम इसे नहीं पी सकते हैं। तो अगर आप नॉर्मल पानी पियोगे तो आपकी प्यास बुझ जाएगी, पर अगर आप समुद्र का पानी पियोगे तो आपका बॉडी डिहाइड्रेट हो जाएगा और डिहाइड्रेशन के कारण आपको और भी ज़्यादा प्यास लगने लगेगी और यहाँ तक कि आपका बॉडी भी डैमेज हो सकता है। तो समुद्र का पानी होता है काफ़ी ज़्यादा खतरनाक, पर आजकल के मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ हमने इसको भी प्योरीफाई करना सीख लिया है। तो कैसे हम कन्वर्ट करते हैं अपने खारे पानी को पीने लायक पानी में, वही चीज़ हम देखने जा रहे हैं इस वीडियो में। तो हमारी जर्नी शुरू होती है समुद्र की गहराई से। तो अभी है हम समुद्र की गहराई में, जहां पे हमारा पाइपलाइन बिछा हुआ है। तो ये हमारा पाइपलाइन बिछा हुआ है जहां से हम Sea Water को प्योरीफाई करने के लिए भेजेंगे। तो यहां से वाटर जाएगा प्लांट में। तो यहां पे पड़ा है एक हमारा नॉर्मल सा ट्रेडिशनल फिल्टर, जिसमें प्रेजेंट है एंथ्रासाइट, सैंड और ग्रेवल। तो ये है हमारे कुछ नेचुरल से पार्टिकल्स जो काम करते हैं फिल्टर का। तो अभी जो हमारे समुद्र के पानी से जो भी इंप्योरिटीज आ गई हैं उन्हें ये रोकते जाएगा। कुछ पार्टिकल्स को एंथ्रासाइट रोक लेगा, कुछ पार्टिकल को सैंड रोक लेगा और कुछ पार्टिकल को ग्रेवल रोक लेगा, ताकि वो हमारे आगे के आरओ यूनिट में ना जाए। तो अब मैं पहुंच चुका हूं अपने आरओ यूनिट में। आरओ यूनिट में होगा इसका desalination का काम। तो अभी भी जो हमारा वाटर है वो प्योरीफाई नहीं हुआ है, वो है काफ़ी ज़्यादा खारा पानी और साथ ही साथ इसमें है काफ़ी सारे माइक्रोस्कोपिक इंप्योरिटीज जो नेचुरल तरीके से फिल्टर आउट नहीं होते हैं। तो ये है हमारा टैंक जहां पे आ रहा है हमारा पानी। अब इस पानी को हम करेंगे हाई प्रेशर मोटर के साथ पंप आरओ यूनिट में। तो हमारा आरओ का मतलब होता है reverse osmosis, और reverse osmosis के प्रोसेस के लिए चाहिए होता है हमें हाई प्रेशर। जितना ज़्यादा प्रेशर होगा उतना ही ज़्यादा पानी प्योरीफाई होके इसमें से निकलेगा। तो इसलिए ये है हमारा हाई प्रेशर मोटर जो काफ़ी ज़्यादा हाई प्रेशर के साथ हमारे आरओ यूनिट में वाटर भेज रहा है। अब इस आरओ यूनिट में हो क्या रहा है इसे हम जूम करके देखते हैं। तो ये है इसका इनसाइड व्यू। अब आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारे पास दो चैनल हैं। जो हमारा पहला चैनल है उसमें मूव कर रहा है Sea Water, यानी कि इम्प्योर वाटर जिसे हमें प्योरीफाई करना है।
और इसके बीचों बीच पड़ा है एक इनर चैनल जो कि बना है semi permeable membrane का। semi permeable membrane का काम होता है फिल्टर करने का। तो हमारा semi permeable membrane बड़े-बड़े पार्टिकल्स को बाहर ही रोक लेता है और जो छोटे-छोटे पार्टिकल्स हैं वो अंदर एंटर करते जाते हैं। तो हमारे जो भी सॉल्ट के पार्टिकल्स हैं वो बाहर ही रुके हैं और जितने भी बाकी के सॉलिड इंप्योरिटीज हैं वो भी बाहर रुके हैं और अंदर सिर्फ जा रहा है प्योर वाटर। तो अंदर सिर्फ हमारे पास पहुंच रहा है प्योर वाटर। तो ये काम होता है semi permeable membrane का। तो ये है हमारा semi permeable membrane. अब अगर इसका हम फुल व्यू देखें तो ये है इतना बड़ा मेम्ब्रेन और ये मेम्ब्रेन कवर अप करेगा बहुत ही ज़्यादा सरफेस एरिया, यानी कि ये मेम्ब्रेन बहुत ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है। तो इसलिए हम क्या करेंगे कि इसको हम रोल कर देंगे। अब रोल करने के बाद ये बन चुका है काफ़ी कॉम्पैक्ट। तो आप देख सकते हो कि अब इसके आउटर चैनल में सी का वाटर एंटर करने लगा है और ये जो हमारा semi permeable membrane का लेयर है वो वाटर को एब्जॉर्ब करते रहेगा, यानी कि ये हमारे फ्रेश वाटर को इसमें से एब्जॉर्ब करते रहेगा, जो कि हम इसमें से निकाल लेंगे। तो ये हमारे प्योर वाटर को करते जा रहा है एब्जॉर्ब। अब ये हमारा आरओ प्लांट ज़्यादा वाटर को प्योरीफाई नहीं कर पाएगा, तो इसीलिए हम इसको कर देंगे स्केल अप। तो हमने अपने प्लांट को कर दिया है स्केल अप। अब जो हमारा प्योरिफिकेशन का काम होता है वो होता है कमर्शियल लेवल पे। सो अगर आप एस्टिमेट लगाओ तो एक दिन में हमें प्योरीफाई करना होता है millions of gallons of water, यानी कि हमारे को एक दिन में इतने ज़्यादा पानी को प्योरीफाई करना होगा, तभी जाके हम वाटर को प्रॉफिटेबल अमाउंट में प्योरीफाई कर सकते हैं। तो हमारे को इतने ज़्यादा पानी को प्योरीफाई करना होता है। तो इसलिए हमने क्या किया कि हमने अपने प्लांट को स्केल अप कर दिया ताकि हम एक दिन में millions of gallons of water को प्योरीफाई कर सकें। अब ये वाटर पहुंच चुका है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, तो यहां से वाटर जाएगा डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। पर उससे पहले हमें यह ध्यान में रखना है कि जो हमारा फिल्ट्रेशन का प्रोसेस था उस दौरान हमारे पानी में से कुछ इंपॉर्टेंट मिनरल्स भी फिल्टर आउट हो गए थे। तो उन मिनरल्स को हम इस स्टेज पे ऐड कर देंगे और उन मिनरल्स को ऐड करने के बाद हमारा वाटर हो जाएगा कंप्लीटली रेडी और इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे commercially. तो कुछ इस तरीके से वर्क करता है हमारा desalination plant. सो ये था हमारा desalination plant जहां पे हमने समुद्र के पानी को किया purify. I hope you find this video informative. और अगर आपको इंडस्ट्री से रिलेटेड ऐसे और वीडियोस देखने हैं then let us know in the comment section. So I am Sumit Poddar and you are watching Play Chemistry and I will meet you in the next video.